अगर हम लोग बात करते हैं लास्ट लेक्चर की, तो लास्ट लेक्चर के अंदर मैंने आपको बताया था कि भाई Saturation नाम की भी एक चिड़िया होती है और जैसा कि कर्व हम लोग देखते हैं कि कभी भी लीनियर कर्व रहेगा पर थोड़ी देर तक ही। अगर आप फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का कर्व बनाएंगे BH curve, तो वो तुम्हें लीनियर देखने को मिलेगा पर थोड़ी देर के लिए मिलेगा, उसके बाद वो क्या होगा, सैचुरेट हो जाएगा। इसके पीछे रीज़न हमने चर्चा करी, दो मुख्य रीज़न थे जिसकी वजह से ऐसा होता था। पहला ये था कि भैया limited number of magnetic dipoles हैं, तो जब लिमिटेड नंबर के हैं तो दूसरा रीज़न वहीं पे दे रखा है कि अगर सारे के सारे लिमिटेड नंबर ऑफ डायपोल जितने भी हैं वो सब अलाइन हो गए तो फिर कितनी भी इंटेंसिटी बढ़ा लो कोई भी चेंज नहीं आएगा फ्लक्स डेंसिटी में। That is the main reason. And saturation is a characteristic of ferromagnetic material, ये भी हमने चर्चा करी थी। मैंने बताया था कि कैसे केवल फेरोमैग्नेटिक में ही Saturation की पॉसिबिलिटी हो सकती है, क्योंकि अगर हम डाया या पैरा की बात करते हैं तो वहाँ ये पॉसिबिलिटी होना मुश्किल है, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है यार, बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी लगाओगे तो थोड़ी सी फ्लक्स डेंसिटी बनती है, तो वो कभी भी पूरी तरीके से आप उनको अलाइन करवा ही नहीं पाओगे जितने नंबर ऑफ dipoles हैं। तो इसीलिए Saturation जो है वो बेसिकली उसका इस्तेमाल करा जाता है फेरोमैग्नेटिक मटेरियल्स में। तो ये वर्ड, ये वर्ड आपको याद रखना है और ये इस पर कई बार क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो ये सब चीज़ें थोड़ी सी ध्यान रखनी है। इसके बाद हम लोगों ने इसको विजुअली देखा था, पिक्चर्स के थ्रू हमने इसको समझा था, विजुलाइज करने की कोशिश करी थी कि कैसे Saturation हो रहा है। तो मैंने आपको बताया था कि जैसे जैसे हम एच को बढ़ाएंगे बी बढ़ेगा, लेकिन एक सर्टेन पॉइंट, फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो था एच टू पे, एच टू पे आके B equal to B two जो हुआ था, वहाँ पे जितने भी डायपोल थे वो सब dipoles कह लो या डोमेन्स कह लो, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है, ये एक अच्छा वर्ड है। तो सारी की सारी domain जो थी वो अलाइन हो चुकी थी, अब कुछ बचा नहीं था क्योंकि सारी डोमेन्स अलाइन हो गई हैं। तो अब जब तुम एच टू से एच थ्री तरफ जा रहे थे तो वहाँ पे किसी भी तरीके की तुम्हें फ्लक्स डेंसिटी में चेंज देखने को नहीं मिल रहा था। यहाँ देख सकते हो एच टू पे भी बी टू और एच थ्री पे भी बी टू था, ठीक है। और ऐसी स्टेट जिसमें फ्लक्स डेंसिटी चेंज होना ही बंद हो जाए, फ्लैट हो जाए, उसको हम कहते हैं Saturation. आयु समझ में आ गया था। Then उसके बाद हमने समझा था कि ये तो हो गया कर्व के थ्रू, यानी कि ग्राफ के थ्रू हमने समझा था। Then उसके बाद फाइनली प्रैक्टिकल दुनिया में Saturation का क्या मतलब होता है, तो मैंने आपको बताया था कि Saturation का एक और मतलब भी होता है, वो ये होता है कि अगर मान लेते हैं कोई मटेरियल है जिसकी एक पर्टिकुलर लिमिट है चार लाइन की, ठीक है, तो अगर चार लाइन उसके अंदर बन गई और हम उसको अगर अप्लाई इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाने पे आ तो रहे कि नहीं है इलेक्ट्रोमैग्नेट बनानी है और ऐसा करने के लिए मैं करंट का इस्तेमाल कर रहा हूँ, ठीक है, तो मैंने आपको एक इंपॉर्टेंट रिलेशन बताया था कि H equal to N I के बराबर ही होता है। तो नंबर यानी कि इंटेंसिटी अगर आप बाहर से with the help of external magnetic field नहीं लगा पा रहे हो तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के अंदर, इलेक्ट्रोमैग्नेट्स के अंदर हम लोग जो इंटेंसिटी अप्लाई करते हैं एक्सटर्नल फील्ड की, वो with the help of number of turns और करंट के बेसिस पे। तो मैंने बताया था कि अगर कोई मेटल को अगर हम इसके थ्रू Saturation समझना चाहें तो हम क्या करेंगे, जैसे ही हम करंट बढ़ाएंगे तो हम देखेंगे कि फ्लक्स लाइंस आ जाएंगी, करंट और बढ़ाएंगे फ्लक्स लाइंस और बढ़ जाएंगी। लेकिन एक समय आएगा जब हम मैक्सिमम लिमिट पे पहुंच चुके होंगे। चार लाइनें, जैसे फॉर एग्जांपल।
ये जो मटेरियल लेके आया था इसकी कैपेसिटी थी चार लाइन की। तो हमने देखा जैसे ही हम लोग चार लाइन्स को कंप्लीट कर पाए उसके बाद मैं जितना भी करंट बढ़ा लूँ यहाँ पे कोई भी तरीके का चेंज तुम्हें देखने को नहीं मिलेगा। So that is the important point, यानी कि एक बार आपने अगर जो मैक्सिमम लिमिट अचीव कर ली तो वहाँ पे उसके बाद करंट तुम कितना भी बढ़ाओ, हमने देखा था लास्ट लेक्चर में, नहीं देखा है तो रिवाइज करके आ सकते हो क्योंकि ये उसका ही सिक्वेंशियल वीडियो है, ठीक है। तो हमने देखा था लास्ट लेक्चर में कि हम करंट वायर में बढ़ाते जा रहे थे पर फील्ड लाइंस पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, वो लगभग सेम थी। क्यों? क्योंकि फोर लाइंस के बाद जितने भी डायपोल थे वो सब अलाइन हो गए थे और हमारा जो मेटल था वो सेचुरेट हो गया था। तो I hope ये चीज़ क्लियर हो गई थी, इसमें कोई डाउट नहीं था, ठीक है। तो यहाँ तक हमने ये सारी चीज़ें लास्ट लेक्चर में सीखी थी। नाउ इस लेक्चर के अंदर ये बड़ा इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है और मैंने आपसे वादा किया था कि इस लेक्चर के अंदर हम लोग चर्चा करेंगे कि सैचुरेशन के इफेक्ट क्या होते हैं, यानी कि जो BH curve को हमारा सैचुरेट हो गया वो प्रैक्टिकल लाइफ में कैसे अफेक्ट करता है, ठीक है। तो आज इस लेक्चर बड़ा इंटरेस्टिंग लेक्चर है, एकदम एप्लीकेशन बेस्ड लेक्चर है, यानी कि BH कर्व का सैचुरेशन क्या होता है ये हमने सीख लिया, BH curve क्या होता है ये भी सीख लिया, पर इसका इफेक्ट कहाँ होगा वो आज हमें देखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ Effect of saturation की, ठीक है। तो Effect of saturation हम बात करेंगे सबसे पहले DC Machine में। तो DC Machine की अगर हम बात करें तो वहाँ पे एक इंपॉर्टेंट वर्ड होता था आर्मेचर रिएक्शन। आपने अगर नहीं पता है तो पुराने लेक्चर जाके देख सकते हैं, मैंने आपको रिकमेंड भी किया था लास्ट लेक्चर में कि इस लेक्चर को आप समझने जब आएँ तो एटलीस्ट DC Machine का आर्मेचर रिएक्शन पढ़ के आएँ, चाहे आप मेरी सीरीज से पढ़ें या कहीं से भी पढ़ें, पर आपको बेसिक पता होना चाहिए। तो आपको याद होगा DC Machine में आर्मेचर रिएक्शन होता था। आर्मेचर रिएक्शन क्यों होता था, हल्का सा ब्रीफ कर दे रहा हूँ जिन्होंने बिल्कुल भी नहीं देखा, जिनको मेरी बात माननी ही नहीं है उनके लिए कि भैया DC Machine जनरली क्या होता था, अगर हम नॉर्थ साउथ अप्लाई करते थे तो नॉर्मली हमें इस तरीके का फ्लक्स देखने को मिलता था और ये हमारा होता था रोटर और ये होती थी आर्मेचर वाइंडिंग। लेकिन आर्मेचर वाइंडिंग अगर ओपन सर्किट थी तो आर्मेचर के अंदर कोई फ्लक्स नहीं बनता था, ऐसे केस में केवल फील्ड फ्लक्स मौजूद होता था, ठीक है। लेकिन जैसे ही हम लोग इसको क्लोज कर देते थे, क्लोज कर सकते हैं कई तरीके से, अगर जनरेटर है तो लोड लगा के और मोटर है तो सोर्स लगा के या इन्हीं के साथ कनेक्ट करके। तो एक बार अगर हम इन्हें कनेक्ट कर देते हैं यानी सर्किट कंप्लीट कर देते हैं, अल्टीमेट चीज़ क्या है, सर्किट को कंप्लीट। अगर सर्किट कंप्लीट कर देते हैं आर्मेचर वाइंडिंग का तो इसके अंदर करंट फ्लो कर जाएगी, करंट फ्लो करेगी तो ये क्या करेगी, ये एक अपना फ्लक्स भी बनाएगी। तो ऐसे केस में आर्मेचर का फ्लक्स फाई ए और फील्ड फ्लक्स फाई एफ, ये जब आपस में इंटरेक्ट करते हैं तो इसकी वजह से ये जो फील्ड फ्लक्स होता है जो सीधे सीधे चला जा रहा था बिल्कुल, वो ऐसा ना जाके कुछ टिल्ट हो जाता है, and this effect is known as armature reaction effect, यानी कि effect of armature flux over field flux. अगर सिंपल लैंग्वेज में बात करूं तो आर्मेचर का फ्लक्स फाई ए का effect over field flux phi F is known as armature reaction. तो this is the basic concept, बस इतनी ही ज़रूरत है, ठीक है। तो पहला केस हम देखेंगे कि DC Machine without armature reaction, यानी कि हमने क्या करा है, रोट आर्मेचर को कनेक्ट ही नहीं किया है उस केस में। तो अगर उस केस में मैं यहाँ पे बनाने की कोशिश करता हूँ तो ये हमारे फील्ड पोल्स हो गए, पोल शोज हो गए और ये हो गई फील्ड वाइंडिंग। नाउ जैसे ही मैं फील्ड वाइंडिंग के अंदर करंट फ्लो कराऊंगा तो यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बन जाएगी और हमारी और एक फ्लक्स लाइन सेटअप हो जाएगी। मैं और करंट फ्लो कराऊंगा एक लाइन और आ जाएगी, और बढ़ाऊंगा करंट को एक लाइन और आ जाएगी, then finally maximum current apply कर दूंगा और हमें एक लाइन और देखने को मिल जाएगी। ना अब ये हो गई सैचुरेट, यानी कि चार लाइनें इस पूरे magnetic material के अंदर सस्टेन कर सकती है ना। अब अगर मैं और करंट बढ़ाऊंगा ना तो कोई भी लाइन एक्स्ट्रा नहीं बढ़ेगी, इसे हम कहेंगे सैचुरेट हो गई हमारी DC Machine की कोर। खैर यहाँ पे अभी वो कॉन्सेप्ट नहीं है, तो हमने चार करंट, हमने करंट को बढ़ाया और चार फ्लक्स लाइन सेटअप कर दी। बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये फ्लक्स लाइन सीधी सीधी जाती हुई आपको दिख रही है, क्योंकि यहाँ पे केस कौन सा ले रहा हूँ मैं, केस ले रहा हूँ यहाँ पे विदाउट आर्मेचर रिएक्शन का, यानी कि आर्मेचर रिएक्शन हो ही नहीं रही है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि ऐसा ये जो आर्मेचर रोटर, रोटर है, रोटर के ऊपर जो आर्मेचर वाइंडिंग होगी, ये वाइंडिंग ओपन सर्किट है, कोई भी आर्मेचर फ्लक्स नहीं है, यानी कि phi A equal to zero है। अब क्योंकि फाई ए जीरो है तो फाई एफ ये क्या है, these are flux lines phi F field की, तो इसलिए फाई एफ बिल्कुल ऐसे ही जाएगा। तो no distortion, no distortion in field flux, ठीक है। तो इसको हम कह देंगे विदाउट आर्मेचर रिएक्शन। क्लियर हो गया ना। आगे चलते हैं, अब हम केस लेते हैं DC machine during armature reaction. Now यहाँ पे दो तरीके की कोर पॉसिबल है। जनरली अगर हम बात करते हैं जो हम लोग, अ, कोर लेंगे फील्ड वाइंडिंग के लिए, यानी कि पोल शो ये जो बना रहे हो नॉर्थ साउथ वाले, ये जो हम बनाने की कोशिश करते हैं with the help of, a, field winding, तो ये जो कोर होते हैं ये दो तरीके के हो सकते हैं। एक होती है प्रैक्टिकल कोर हो सकती है, प्रैक्टिकल कोर, और दूसरे हो सकते हैं आइडियल कोर। तो आइडियल कोर वैसे तो एग्जिस्ट नहीं करते, पर बुक्स के अंदर आपको आइडियल कोर हमेशा एग्जिस्ट करते हुए दिखेंगे, क्योंकि हमारा अल्टीमेट एम क्या होता है, जैसे फॉर एग्जांपल आपने पढ़ा होगा आइडियल ट्रांसफार्मर, जब एग्जिस्ट नहीं रखते तो पढ़ क्यों रहे हैं? तो बात ये होती है कि आइडियल से हमें ये पता चल जाता है कि क्या होना चाहिए, यानी कि हम लोग टारगेट को लॉक कर लेते हैं और एक रेफरेंस पॉइंट हमें मिल जाता है। रेफरेंस पॉइंट कि हमें रेफरेंस यानी कि हम जो भी बनाएंगे उसके स्टैंडर्ड ये होने चाहिए। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो ये जो भी होता है, यानी कि फॉर एग्जांपल जो भी हम चीज़ें पढ़ते हैं ना आइडियल, वो बेसिकली एक रेफरेंस सेट कर देते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल रामायण में हम लोग पढ़ते हैं तो आदि पुरुष श्री राम जी को हम लोग पढ़ते हैं, तो वो क्या है, एक आइडियल केस है। वैसा बनना प्योरली बनना संभव नहीं है, लेकिन फिर हम क्यों पढ़ते हैं जब वो चीज़ संभव ही नहीं, तो इसलिए पढ़ते हैं ताकि हमें एक रेफरेंस मिल जाए किसी भी सिचुएशन में राम जी ने कैसे बिहेव करा, उससे इंस्पायर होके उसको रेफरेंस लेके हम लोग अपने बिहेवियर को जज कर सकते हैं। तो ये तभी कर पाएंगे जब हमारे पास एक स्टैंडर्ड, एक आइडियल कंडीशन होगी। तो इसीलिए बहुत बार मेरे से स्टूडेंट पूछते हैं कि सर हम लोग आइडियल ट्रांसफार्मर पढ़ते ही क्यों हैं या आइडियल कंडीशंस क्यों पढ़ते हैं। तो आइडियल कंडीशन से आपको बेसिकली बहुत सारी चीज़ों में एक रेफरेंस मिल जाता है। तो अब जब तुम टा-, ट्रांसफार्मर बनाओगे तो तुम्हारा जो प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर होगा वो हमारी कोशिश रहती है वो क्लोज टू आइडियल हो, तो इसीलिए हम लोग एक आइडियल ट्रांसफार्मर बना के एक स्टैंडर्ड सेट कर देते हैं। तो I hope समझ में आ गया होगा ये क्यों पढ़ते हैं। तो यहाँ से दो बातें पता चली कि भाई हमारी जो कोर है, जो हम लोग फेरोमैग्नेटिक की कोर लेके आए हैं DC Machine के अंदर, वो दो तरीके की हो सकती है, वो आइडियल हो सकती है और प्रैक्टिकल हो सकती है। सबसे पहले आइडियल कोर की बात कर लेते हैं। अब आइडियल कोर से हमारा क्या मतलब है? आइडियल कोर से मतलब हो गया इनफाइनाइट नंबर ऑफ dipoles हैं। इनफाइनाइट dipoles का मतलब कभी भी Saturation जैसी नाम की कोई भी चीज़ एग्जिस्ट नहीं करेगी। देखो यार ऑब्वियस सी बात है, अगर कोई ऐसी कोर है जिसके अंदर इनफाइनाइट नंबर ऑफ dipoles हैं या इनफाइनाइट नंबर ऑफ डोमेन्स हैं, तो कितना भी तुम उसमें इंटेंसिटी अप्लाई कर दो वो कभी भी सैचुरेट नहीं करेगी। तो ये फीचर होता है आइडियल कोर का, इसका इस्तेमाल देखेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं कैसे काम चलेगा ideal trans ideal DC machine में।
तो भैया हमने ये ले आए, आइडियल कोर है हमारी DC Machine की। अब जैसे हम इसके अंदर करंट फ्लो कराएंगे, अब यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट चेंज कर दिया है पुरानी कंडीशन से, यहाँ पे हो रहा है आर्मेचर रिएक्शन, यानी कि आर्मेचर रिएक्शन हो रहा है ना। आर्मेचर रिएक्शन की वजह से हम जानते हैं कि क्रॉस मैग्नेटाइजेशन इफेक्ट आता है। याद रखना आर्मेचर रिएक्शन से मेनली क्रॉस मैग्नेटाइजेशन इफेक्ट आता है, ठीक है। तो अब क्या होगा, आर्मेचर रिएक्शन से क्रॉस मैग्नेटाइजेशन होगा तो फ्लक्स लाइन कुछ इस तरीके से डिस्टॉर्ट होकर जाने लगेगी। मैं करंट और बढ़ाऊंगा तो करंट और बढ़ने से एक और फ्लक्स लाइन डिस्टॉर्ट होगी, ठीक है, और फ्लक्स आ जाएगा। इस तरीके से अगर हम करंट बढ़ाते जाएंगे धीरे धीरे हम देखेंगे फ्लक्स भी बढ़ता चला जा रहा है। यहाँ पे देख सकते हो इस तरीके से हमारे पास एक डिस्टॉर्टेड वेवफॉर्म निकल के आ जाएगी ड्यू टू आर्मेचर रिएक्शन। हुआ क्या होगा, आर्मेचर रिएक्शन के लिए हमने चेंज क्या करा इस स्टेज में लाने के लिए, यहाँ पे जो गोल सा रोटर होगा उसके ऊपर जो आर्मेचर वाइंडिंग होगी उसके सर्किट को हमने बस कंप्लीट कर दिया है। सर्किट को, सर्किट जो था वो कंप्लीट कर दिया। एक बार सर्किट कंप्लीट कर दोगे तो भैया आपकी यहाँ पे आर्मेचर रिएक्शन हमें देखने को मिल जाएगा। क्लियर हो गया यहाँ पे। नाउ अब एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ आती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, ध्यान से समझना। देखो जब आर्मेचर रिएक्शन नहीं था पुराने केस में तो आपको याद होगा ऐसे ऐसे फ्लक्स लाइन जा रही थी, यानी कि ये पूरा एरिया, ये जो इतना बड़ा एरिया देख रहे हो ए, ये डिनोमिनेटर में काम कर रहा था और ये चार फ्लक्स लाइंस जो थी ये यहाँ पे काम कर रही थी। And this is what we called flux density of the overall material, ठीक है। तो अगर मैं इतने से मटेरियल की बात करूं, इतने से मटेरियल की, तो वहां पे केवल एक लाइन ही जा रही थी, वन लाइन, क्लियर हो रहा था, यानी पूरे मटेरियल में डिस्ट्रीब्यूटेड थी। So this is the flux density of non armature reaction effect, यानी जिसमें आर्मेचर रिएक्शन नहीं हो रहा था वहां पे। लेकिन अगर आर्मेचर रिएक्शन होने लगेगा तो एक बात बड़ी खास हो जाती है, क्रॉस मैग्नेटाइजेशन के कारण सारा का सारा फ्लक्स लाइन जो यहाँ से जाना चाहिए था वो ऊपर की तरफ शिफ्ट कर जाता है और यहाँ पे नीचे की तरफ। बात समझ में आ रही है? तो जैसे ही आर्मेचर रिएक्शन होगा तो आर्मेचर रिएक्शन होने से सबसे पहले आता है पिक्चर में क्रॉस मैग्नेटाइजेशन। बल्कि मैं कहूँगा कि आर्मेचर रिएक्शन जो है उसका मेजर इफेक्ट ही क्रॉस मैग्नेटाइजेशन है, ठीक है। तो जैसे ही आर्मेचर रिएक्शन हुआ, आर्मेचर रिएक्शन होने की वजह से क्रॉस मैग्नेटाइजेशन पिक्चर में आ गया। नाउ क्रॉस मैग्नेटाइजेशन ने क्या करा, वेव फॉर्म को डिस्टॉर्ट करके ऊपर शिफ्ट करा दिया एक तरफ, यानी कि for example this one is north pole, तो यहाँ ऊपर शिफ्ट करा दिया और साउथ पोल में नीचे शिफ्ट करा दिया, ठीक है। अब सोच के देखो, पूरा इतना बड़ा एरिया था, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का एरिया चार लाइनें होल्ड कर रहा था, इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड थी। लेकिन अब क्या हुआ, ये चारों की चारों लाइनें क्या हुआ, इतना सा एरिया इस चारों लाइनों को होल्ड कर रहा है। देखो यहाँ पे ये इतने से एरिया में ही चारों लाइनें आ गई हैं, ठीक है। यानी कि हमने इंटेंसिटी बढ़ा दी और एरिया कम कर दिया, तो फ्लक्स इंक्रीज करा है और एरिया को रिड्यूस कर दिया। तो जरा डेंसिटी की बात करेंगे तो डेंसिटी बहुत तेजी से बढ़ जाएगी। क्लियर हो रहा है यहाँ पे एक पर्टिकुलर एरिया की, ठीक है। तो अगर इस पर्टिकुलर सिस्टम की बात करें तो आर्मेचर रिएक्शन कर क्या रहा है, आर्मेचर रिएक्शन फ्लक्स लाइन है तो चार रही, बल्कि इसको मैं कैंसिल कर दे रहा हूँ, फ्लक्स लाइन चार ही है, तो फ्लक्स लाइन तो सेम रही, लेकिन एरिया को हमने रिड्यूस कर दिया। क्यों एरिया को रिड्यूस कर दिया? क्योंकि क्या हुआ, कंप्रेस हो गया due to cross magnetization effect. तो फ्लक्स कंप्रेस हो गया, कंप्रेस होने की वजह से अब एरिया जिसके अंदर से फ्लक्स बाहर निकल लेगा वो इतना नहीं रह गया, इफेक्टिव एरिया कितना हो गया, इतना सा इफेक्टिव एरिया रह गया, तो एरिया कम हो गया।
तो अब ऐसे केस में क्या होगा, फ्लक्स डेंसिटी बहुत तेज़ी से बढ़ जाएगी। नाउ अब क्योंकि हमने आइडियल कोर ली हुई है, तो आइडियल कोर का मतलब इतने से एरिया के अंदर कितने डोमेन्स होंगे या dipoles होंगे, तो हमारे पास इन्फानाइट होंगे। इन्फानाइट मतलब बहुत सारे यार, कमी पड़ेगी ही नहीं। तो क्योंकि इन्फानाइट नंबर है तो इस एरिया में अगर मैं इंटेंसिटी बढ़ा दूं, इस पर्टिकुलर एरिया की तो इंटेंसिटी बढ़ गई ना, तो अगर इस पर्टिकुलर एरिया की इंटेंसिटी बढ़ा देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला इस एरिया में। ये एरिया एकदम से अनसेचुरेटेड ही रहेगा हमेशा। तो चार लाइनें तुम अगर इतने से क्या, चार लाइनें तुम यहाँ से पास करोगे तब भी पास हो जाएंगे आइडियल कोर में। क्लियर हो रहा है? So this is the effect of ideal core. यानी कि अगर हम आइडियल कोर ले रहे हैं तो ऐसे केस में ये जो एरिया में जो ये ये इकट्ठी हुई है ना, ऐसी प्रॉब्लम ये जब भी इकट्ठी होंगी तो कोई भी सैचुरेशन इफेक्ट देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि इतने से एरिया में ही इन्फानाइट नंबर ऑफ डोमेन्स हैं या कह सकते हैं dipoles हमारे एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, आई होप समझ में आ गया होगा। So this is the feature. यानी कि अगर आपसे कोई कहता है कि आर्मेचर रिएक्शन हो रहा है इन इन्फानाइट डोमेन्स हैं, ठीक है, तो नेवर सैचुरेट। तो अगर आपसे कहता है कोई आर्मेचर रिएक्शन हो रहा है in ideal core DC machine, अगर कहीं पे लिखा है armature reaction ideal core DC machine, तो वहां पे केवल और केवल क्रॉस मैग्नेटाइजेशन ही देखने को मिलेगा। There will be no demagnetization effect. Clear हो रहा है यहाँ पे? तो DC Machine में जो आप लोग पढ़ते आते हो तो आर्मेचर रिएक्शन का जो मेजर इफेक्ट होता है वो होता है क्रॉस मैग्नेटाइजेशन, यानी कि शिफ्टिंग होना फ्लक्स की, कंप्रेसिंग होना, एक पर्टिकुलर एरिया में जाके शिफ्ट हो जाना। So this is the only effect in case of ideal core DC machine. ठीक है, नाउ अब चलते हैं प्रैक्टिकल कोर की तरफ। तो प्रैक्टिकल कोर का मतलब क्या हुआ, लिमिटेड नंबर ऑफ dipoles होंगे। लिमिटेड नंबर के dipoles हैं, इसका मतलब वो भैया सैचुरेट हो सकते हैं कभी भी। अगर हमारे पास इन्फानाइट होते जैसा कि पीछे था तो कभी सैचुरेशन नहीं था, पर क्योंकि हमारे पास लिमिटेड नंबर ऑफ dipoles हैं, एक क्लास में लिमिटेड बच्चे हैं, तो तुम एक लिमिट के बाद जितने बच्चे होंगे वो सब आपको देख रहे होंगे, तो वहाँ पे क्या आ गया, सैचुरेशन आ गया। तो लिमिटेड प्रैक्टिकल कोर मतलब लिमिटेड, ठीक। नाउ अब इस केस को दोबारा देखते हैं, सेम केस है, आर्मेचर रिएक्शन हो रही है भैया हमारे पास। अब क्या होगा, हमने यहाँ पे लगाया फील्ड फ्लक्स को, फील्ड वाइंडिंग को, और उसके बाद इन्हें एनर्जाइज करा। तो एक बार करंट, थोड़ा सा करंट फ्लो कराया, एक लाइन आ गई, थोड़ा सा और करंट बढ़ाया, दो लाइन आ गई, फिर और बढ़ाया। अब देखो क्या है, जैसे ये दो लाइन आएंगी, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल चीज़, ये दो लाइनें कहाँ आ रही हैं, छोटे से एरिया में ना। अगर हम एक बार इसको ज़रा प्रीवियस ले जाते हैं, पहले आपको याद होगा जो मैंने फर्स्ट केस अभी समझाया था शुरुआत में, जब आर्मेचर रिएक्शन नहीं हो रहा था, तो याद होगा इतने से एरिया में केवल दो लाइनें ही एग्जिस्ट कर रही हैं, एक लाइन एग्जिस्ट कर रही थी, पूरी uniformly distribute, this is uniform distribution. याद है आपको, पहले हमने सीखा था यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन हुआ करेगा इसके अंदर, ठीक है। अब हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि जब आर्मेचर रिएक्शन हुआ तो ये लाइनें जो, जो बड़ी दूर दूर फैली हुई थी ये कंसंट्रेट होना शुरू हो गई, पास पास आ गई। अब जब ये पास पास जाएंगी तो भैया इतने से एरिया की अगर हम बात करते हैं, इस एरिया की, तो इस एरिया की एक मैक्सिमम लिमिट होगी। तो मान के चलते हैं इसकी जो मैक्सिमम लिमिट है वो है दो लाइनों की, यानी कि ये छोटा सा एरिया केवल दो लाइनों को ही पास कर सकता है। एक बार दो लाइनें अगर इसमें से निकल गई तो इसके अंदर जितने डोमेन्स होंगे वो सबके सब अलाइन हो जाएंगे, यानी कि all डोमेन्स जो हैं वो सारे के सारे क्या होंगे, अलाइन हो जाएंगे। और एक बार अलाइन हो गए तो ऑब्वियस सी चीज़ है वहाँ पे सैचुरेशन हो जाएगा। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? तो जरा इसको विजुलाइज करते हैं, देखते हैं क्या होगा। तो भाई हमने करंट बढ़ाया, एक लाइन निकली, एक करंट और बढ़ाया थोड़ा सा तो दो लाइन निकल गई। अब दो लाइन निकलने का मतलब यहाँ पे इस एरिया में जितने भी dipoles हैं वो सबके सब अलाइन हो गए हैं, इतनी बात समझ में आ गई। तो जितने भी डोमेन्स थे या डायपोल थे वो सबके सब इस पर्टिकुलर एरिया में अलाइन हो चुके हैं। अब अब अगर तुम करंट को फर्दर बढ़ाओगे, यानी कि सैचुरेशन हो चुका है, अब अगर करंट को आप फर्दर बढ़ाएंगे तो आपको ये दो ही लाइनें देखने को मिलेंगी, यानी कि तुम करंट को और बढ़ाओगे दो लाइनें ही रह गई, फिर करंट को फर्दर बढ़ाया तब भी तुम्हें दो ही लाइनें देखने को मिलेंगी। क्लियर हो गया यहाँ पे? तो यहाँ पे निकल के आता है कि फील्ड हो गई रिड्यूस। देखो आपने जो DC Machine बनाई थी विदाउट आर्मेचर रिएक्शन, वहाँ पे चार लाइनें थी, इस बात को समझ लो, बड़ा इंपॉर्टेंट है। यानी कि अगर हम बात करते हैं अपने आर्मेचर, विदाउट आर्मेचर, याद होगा, without, without, without armature reaction कितनी लाइनें थी? विदाउट आर्मेचर रिएक्शन हमारे पास फोर लाइंस मौजूद थी। क्लियर हो गया, याद होगा, अभी पीछे सीखा था। अब जब आर्मेचर रिएक्शन हुआ, यानी कि विद आर्मेचर रिएक्शन, तो ऐसे केस में क्या हुआ, वो चार लाइनें ऊपर शिफ्ट हुई, ऊपर शिफ्ट होने की वजह से सैचुरेशन आ गया। सैचुरेशन क्योंकि भैया इतने से एरिया के अंदर तो हमारे पास दो ही लाइनों को सपोर्ट करने लायक डोमेन्स हैं, एक बार दो लाइनें पास हो गई तो ये एरिया सैचुरेट हो गया। आइए मैं बार बार समझा रहा हूँ ताकि आपको बिल्कुल अच्छे से दिमाग में उतर जाए। तो एक बार ये एरिया सैचुरेट हो गया तो क्या मतलब हुआ इसका, जितने डोमेन्स थे वो सबके सब अलाइन हो गए, dipoles अलाइन हो चुके हैं, ये एरिया हो गया सैचुरेट। अब एक बार ये एरिया अगर सैचुरेट हो गया तो ऐसे केस में अब तुमसे पूछूंगा कि फील्ड फ्लक्स कितना रह गया, तो तुम कहोगे फील्ड फ्लक्स सर दो ही लाइनों के बराबर रह गया, यानी कि नेट फील्ड फ्लक्स क्या हुआ, रिड्यूस हो गया। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग केस हो जाता है कि मतलब हम करंट बढ़ाते जा रहे हैं फील्ड करंट, लेकिन हमारा जो फील्ड फ्लक्स है वो फिक्स हो गया है, यानी कि रिड्यूस हो गया है अच्छी खासी क्वांटिटी में, चार की दो लाइनें रह गई, तो ये हो गया। इसको, ये जो फील्ड फ्लक्स का जो रिड्यूस होना है due to saturation is known as demagnetization. समझ में आया? तो डीमैग्नेटाइजेशन जो पिक्चर में आता है, ये, ये कह सकते हो तुम क्रॉस मैग्नेटाइजेशन का ही साइड इफेक्ट है, यानी क्रॉस मैग्नेटाइजेशन साइड इफेक्ट है। खास बात ये, ये तब होगा जब प्रैक्टिकल कोर ले रहे हो, यानी कि अगर आपसे कोई पेपर में क्वेश्चन पूछता है कि आपकी जो DC Machine ली है वो आइडियल कोर है, तो क्या वहां पे डीमैग्नेटाइजेशन इफेक्ट होगा, तो आप कहेंगे सर वहां डीमैग्नेटाइजेशन इफेक्ट नहीं होगा। पिछली स्लाइड में देखा था कि वहां पे जो आर्मेचर रिएक्शन का सर जो इफेक्ट होगा वो होगा आपका क्रॉस मैग्नेटाइजेशन इफेक्ट। लेकिन अगर आपसे कह देता है कोई कि प्रैक्टिकल कोर है और वहां पे आर्मेचर रिएक्शन क्या होगा, तो वहां पे आर्मेचर रिएक्शन का जो इफेक्ट होगा वो क्रॉस प्लस डीमैग्नेटाइजेशन का इफेक्ट भी होगा। क्लियर हो गया यहाँ पे? तो आई होप समझ में आ रहा होगा किस तरीके से चीज़ें हो रही हैं, कितनी बारीक चीज़ें हैं इंजीनियरिंग की। मतलब यूं ही आपको रटने की कोई चीज़ ज़रूरत नहीं है कि भैया ठीक है ये चीज़ रटने की ज़रूरत नहीं है कि आइडियल कोर में केवल क्रॉस होता है और प्रैक्टिकल में क्रॉस प्लस डीमैग्नेटाइजेशन होता है।
आपको पता भी होना चाहिए कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो क्योंकि अगर एक लाइन में पूछूं मैं, तो क्योंकि आइडियल कोर के अंदर इन्फानाइट नंबर ऑफ डोमेन्स हैं, इन्फानाइट नंबर ऑफ dipoles हैं, तो भैया जो तुम्हारी फ्लक्स लाइंस हैं, चार लाइंस, वो कितनी भी छोटे से एरिया से पास होंगी कोई दिक्कत नहीं आएगी, वो छोटे से एरिया कभी भी सेचुरेट नहीं होने वाला है क्योंकि उसके अंदर इन्फानाइट नंबर ऑफ डोमेन्स हैं। लेकिन अगर वही केस में हम लोग प्रैक्टिकल कोर ले आते हैं तो एक एरिया के अंदर सर्टेन नंबर ऑफ डोमेन्स होंगी, तो अगर तुम वहाँ से ज़्यादा लाइनें पास करवाओगे यानी कि ज़्यादा इंटेंसिटी बढ़ाओगे तब वो सारी की सारे डोमेन्स होंगे सेचुरेट हो जाएंगे। एक बार सेचुरेट हो गए तो number of flux lines fix हो जाएंगी, जो कि हमने लास्ट लेक्चर की लास्ट स्लाइड में सीखा था कि प्रैक्टिकली BH curve कैसे लगता है। तो BH curve practically saturate होने का मतलब होता है कि इंटेंसिटी कितनी बढ़ाओ उस एरिया के जितने डोमेन्स अगर अलाइन हो गए तो number of flux lines fix हो जाएंगी। तो वैसे ही यहाँ पे होगा। तो देखो जब तुम आर्मेचर रिएक्शन नहीं हो रहा था, बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ थी, यानी कि without armature reaction, without armature reaction कितनी लाइन है, चार, विद आर्मेचर रिएक्शन कितनी लाइन है, दो। तो अब क्या हुआ, फ्लक्स यानी कि अल्टीमेटली फ्लक्स क्या हुआ, फील्ड फ्लक्स रिड्यूस हो गया, and that is why we called it demagnetization. तो डीमैग्नेटाइजेशन का इफेक्ट केवल और केवल आपको प्रैक्टिकल कोर DC Machine में देखने को मिलेगा। ठीक, नाउ एक इंपॉर्टेंट बात कि Saturation की वजह से क्या हुआ, ये तो हो गई DC Machine की बात। अब हम चलते हैं Transformer की तरफ। तो Saturation की वजह से एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट देखते हैं। Saturation ने क्या करा, एक लिमिट लगा दी कि maximum magnetic field achievable in a ferromagnetic core, यानी कि एक लिमिट हमने सेट कर दी, अ, Saturation की वजह से कि भैया इतनी ही लिमिट, प्रैक्टिकल लिमिट हो गई कि इतनी ही magnetic फील्ड बनाई जा सकती है किसी भी कोर से, ठीक है। और वो लिमिट कितनी थी, वो थी टू टी, ये याद रखना टू टेस्ला, इसको याद रखना, टेस्ला मतलब two weber flux per metre square, इसका पूरा मतलब समझ लो। तो यानी कि अगर हम बात करते हैं किसी भी कोर की, तो उसके अंदर अगर फ्लक्स डेंसिटी टू टाइम्स टू टेस्ला चली गई तो बस वहाँ पे वो कोर सेचुरेट हो जाएगी। ये एक, एक, अ, अप्रॉक्सीमेट फिगर है, इसके कम और ज़्यादा भी हो सकता है, जनरली कम ही होती है इससे, लेकिन टू इसीलिए हमने एक, एक कह सकते हो एक वैल्यू याद रख लो, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, काम आ जाएगी। कभी-कभी पेपर्स में जैसे पूछ लिया जाता है या आपको जज करना होगा कि कोई भी Transformer कोर है, जैसे कई सारे न्यूमेरिकल होते हैं जिसमें दे रखा होता है कि ठीक है कोर का फ्लक्स बढ़ गया तो कितना कोर का फ्लक्स बढ़ सकता है, तो टू टाइम्स बढ़ सकता है, टू टेस्ला हो सकता है, उससे ज़्यादा अगर ले जाओगे या टू टेस्ला पे ही ले जाओगे, इसके ऊपर जैसी ले जाओगे तो तुम्हारी वाइंडिंग जो होगी वो जल जाएगी। क्लियर हो गया। सो ये आपको प्रैक्टिकल लिमिट याद रखनी है। यानी कि अब टू टेस्ला फिक्स हो गया, यानी कि किसी भी फेरोमैग्नेटिक कोर के अंदर टू टेस्ला टाइम्स ही magnetic फ्लक्स डेंसिटी हम लोग बना सकते हैं। तो ये हो गई एक लिमिट कि मिनिमम साइज कितना होना चाहिए कोर का, ठीक है। यानी कि फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें, मेरे पास दो Transformer हम मार्केट से लेके आए, एक छोटा एक बड़ा है, ठीक है। तो Transformer ए, Transformer बी, तो Transformer बी जो है क्योंकि वो बड़ा है साइज में, जब बड़ा है तो ऑब्वियस सी बात है फ्लक्स डेंसिटी में एरिया जो डिनोमिनेटर में होता है वो भी ज़्यादा होगा, एरिया ज़्यादा होगा तो ज़्यादा डेंसिटी को, ज़्यादा फ्लक्स को ये होल्ड कर पाएगा विदाउट Saturation, जबकि छोटा Transformer जो होगा वो स्मॉल फ्लक्स को ही होल्ड कर पाएगा, ठीक है, विदाउट Saturation. क्लियर हो गया। ये यहाँ से एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन भी आता है, जैसे फॉर एग्जांपल छोटा सा Transformer हम लोग घर में यूज़ करते हैं स्टेबलाइजर में, हम उसी Transformer से पूरे कॉलोनी की लाइट को ट्रांसफॉर्म क्यों नहीं करते? टन्स की बात है, टन्स कर देंगे यार, भाई नंबर ऑफ टर्न्स की अगर बात है, 11 केवी को अगर हमें कन्वर्ट करना है 220 में, तो वो टर्न्स हम छोटे वाले ट्रांसफार्मर पे कर दें तो क्या छोटा वाला ट्रांसफार्मर काम करेगा? तो आंसर है नहीं करेगा। रीज़न क्या होता है? फ्लक्स डेंसिटी। हमें क्या होता है, जब भी हम ट्रांसफॉर्मर, जब भी हम कोई मशीन लेते हैं तो उसकी सर्टेन फ्लक्स की रिक्वायरमेंट होती है, जितनी ज़्यादा रेटिंग की मशीन उतनी ज़्यादा फ्लक्स की रिक्वायरमेंट। तो इसीलिए हमें, आपने देखा होगा जनरली, देखो एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग चीज़ बता देता हूँ, आपने जनरली हम लोग सोचते होंगे कि बड़ी रेटिंग की मशीन है तो उसका साइज़ बड़ा होना चाहिए, ऑब्वियस सी बात है, लेकिन ऑब्वियस की बात के पीछे कुछ रीज़न भी होना चाहिए। तो अगर इंजीनियरिंग रीज़न की बात करूँ, ऐसा क्यों, तो एक one of the most important reason ये होता है, जब भी आप रेटिंग बढ़ाते हो किसी मशीन की, जब भी हम बात कर रहे हैं, समझ लो इस बात को, जब भी हम रेटिंग को इंक्रीज़ करते हैं, किसी भी मशीन की रेटिंग को बढ़ाते हैं, तो रेटिंग बढ़ाने का मतलब क्या है, अल्टीमेटली हम लोग क्या कर रहे हैं, फ्लक्स की कैरी करने की कैपेसिटी को भी बढ़ा रहे हैं, ठीक। तो जब फ्लक्स बढ़ाओगे तो इस फ्लक्स को होल्ड करने के लिए भी हमारे पास मशीन होनी चाहिए, यानी कि जो मशीन का स्ट्रक्चर है वो इस तरीके से होना चाहिए कि वो इस बढ़े हुए फ्लक्स को होल्ड कर सके ना। इस बढ़े हुए फ्लक्स को होल्ड करने के लिए क्या होना चाहिए, ये हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि सैचुरेशन ना आ जाए। एक बार सैचुरेशन आ गया तो फ्लक्स बढ़ नहीं पाएगा। तो हमें क्या करना पड़ता है, इस सैचुरेशन को अवॉइड करने के लिए हमें बड़ी कोर की मशीनें लेनी पड़ती हैं। और वो कितने, क्या होगा, सैचुरेशन का लिमिट क्या है, टू टी। यानी कि हमें अपनी कोर की जो डिज़ाइनिंग कर रहे हैं, यानी कि जो भी तुम मशीन ले रहे हो उसका साइज़ कौन डिसाइड करेगा, साइज़ डिसाइड करेगा सैचुरेशन। तो सैचुरेशन जो होता है यानी कि किस साइज़ पे जाके सैचुरेट हो रहा है, या दूसरी टर्म्स में कहूँ तो कितना होल्ड हमें फ्लक्स को होल्ड करा सकते हैं विदाउट सैचुरेशन। यहाँ से हम लोग, ये हमारी प्राइम रिक्वायरमेंट रहती है। तो इसीलिए जितनी भी बड़ी रेटिंग की मशीन होती है वो जनरली लार्ज कोर की मटेरियल के साथ बनाई जाती है ताकि उनके अंदर सैचुरेशन ना आ जाए। तो इसीलिए एक आंसर आपको मिल गया। तो ये ऐसे ही यूँ ही मत कह देना कि यार ये बड़ी मशीन है बड़ी रेटिंग की इसलिए ये बड़े साइज़ की, ना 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 ना, ये तो यार एक जनरल हो गया, लेमैन हो गया। आपको exact reason as an engineer अगर आपसे पूछा जाए, मटेरियल इंजीनियर, तो आप क्या कहोगे, सर रेटिंग को बढ़ने से साइज़ इसलिए बढ़ रहा है क्योंकि रेटिंग बढ़ने का मतलब है ज़्यादा फ्लक्स कैरी करना पड़ेगा और ज़्यादा फ्लक्स कैरी, फ्लक्स कैरी करना पड़ेगा विदाउट सैचुरेशन। बड़ा इंपॉर्टेंट है, फ्लक्स तो तुम ज़्यादा कैरी कर सकते हो लेकिन सैचुरेशन नहीं होना चाहिए, क्योंकि सैचुरेशन हो गया तो फ्लक्स ज़्यादा कैरी नहीं कर पाओगे। तो विदाउट सैचुरेशन हमें ज़्यादा फ्लक्स कैरी करना पड़ेगा। और ये कैसे संभव है, ये तभी संभव है जब नंबर ऑफ डोमेन्स ज़्यादा हो। डोमेन्स कब ज़्यादा होंगे, जब मटेरियल का एरिया ज़्यादा होगा। ठीक है, बात समझ में आई? तो सारी चीज़ें कहीं ना कहीं आपस में जुड़ी हुई हैं। तो डोमेन्स ज़्यादा कब होंगी, जब ज़्यादा domain होंगी पिक्चर के अंदर। ज़्यादा domain कब होंगी, जब ज़्यादा बड़ा एरिया लोगे। तो एरिया बड़ा लेने के लिए आपको साइज़ बड़ा लेना पड़ेगा, क्योंकि एक छोटा सा टुकड़ा अगर लोहे का लाओगे उसमें सर्टेन नंबर ऑफ डोमेन्स होंगी, उससे बड़ा टुकड़ा लाओगे उसमें डोमेन्स बढ़ जाएंगे। डोमेन्स बढ़ने का मतलब सैचुरेशन की चांसेस कम हो जाएंगे। क्लियर? तो यहाँ पे ये बड़ा डिटेल डिस्कशन हो गया, आई होप समझ में आ गया होगा। तो इसीलिए जो पावर ट्रांसफार्मर, जैसे जैसे ट्रांसफार्मर की तुम देखा होगा तुमने, तुम्हारी कॉलोनी के पास जो ट्रांसफार्मर है वो छोटा है, तुम्हारे घर के स्टेबलाइजर में है जो ट्रांसफार्मर है वो और छोटा है, और जो तुम्हारे कॉलोनी के बाद जो तुम्हारे पावर ट्रांसफार्मर लगा हुआ है वो बहुत बड़ा है। तो कई सारी चीज़ें हैं, उनमें से एक बड़ी चीज़ ये है कि कोर हमें बड़ी इसलिए लेनी पड़ती है ताकि सैचुरेशन जैसा कॉन्सेप्ट ना आए। क्लियर हो गया? तो आई होप ये चीज़ इतना डिटेल डिस्कशन सफिशिएंट होगा। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन बता सकते हैं। नाउ आगे चलते हैं।
ठीक है सर, आपकी सारी बात सुन ली हमने। ये मैंने यहाँ पे देखो लिख दिया, this is the reason why high motors, high power की मोटर जनरेटर का ट्रांसफार्मर फिजिकली लार्ज होते हैं। क्लियर हो गया यहाँ पे ना। ये सारी बातें सर हमने समझ ली आपकी, लेकिन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, कुछ ऐसे भी तो जगह होंगी ना जहाँ पे हमें फ्लक्स ज़्यादा चाहिए, रेटिंग ज़्यादा चाहिए, पर साइज़ नहीं दे सकते, वजन नहीं बढ़ा सकते, साइज़ नहीं बढ़ा सकते। फॉर एग्जाम्पल अगर हम प्लेन की बात करते हैं, एयरप्लेन की, तो एयरप्लेन के अंदर हमें ट्रांसफार्मर की भी ज़रूरत पड़ती है हाई रेटिंग के, मोटर की भी ज़रूरत पड़ती है हाई रेटिंग की, बड़ी बड़ी मोटर्स की। लेकिन हमारे पास जगह तो है नहीं क्योंकि एयरप्लेन है, एयरप्लेन के अंदर ना तो हमारे पास वेट कैपेसिटी है ज़्यादा, ना मेरे पास साइज कैपेसिटी है, तो इन दोनों को हम कैसे प्लेस करेंगे? यानी कि एयरप्लेन के अंदर हम क्या बड़ी रेटिंग की मोटर लगाने का मतलब है कि क्या बड़ी मोटर लगानी पड़ेगी जो कि साइज़ में बड़ी हो और उसका स्ट्रेंथ ज़्यादा हो, ठीक है, कोर साइज़ ज़्यादा हो। और ट्रांसफार्मर अगर लगाना है, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है यार, एसी इक्विपमेंट यूज़ करो तो ट्रांसफार्मर यूज़ होता ही होता है, तो क्या हम ट्रांसफार्मर भी सर हैवी ट्रांसफार्मर लगाएंगे? अगर हैवी लगाओगे, बड़ी कोर का लगाओगे ट्रांसफार्मर तो वेट बढ़ जाएगा, तो फिर क्या करा जाए? यानी कि साइज़ और वेट एक बड़ा कंस्ट्रेंट है। तो हमें क्या चाहिए था? हमें चाहिए था कि एक ऐसा ट्रांसफार्मर सर आप डिज़ाइन कर दो या ऐसी मशीन डिज़ाइन कर दो जिसका जो कोर मटेरियल हो वो फ्लक्स भी ज़्यादा हैंडल कर सके और साइज़ भी स्मॉल हो, यानी कि बिल्कुल अपोजिट जो हमने पीछे देखा था। हमने पीछे अभी तक क्या सीखा, बड़ा इंटरेस्टिंग केस है, जरा बेस समझ लो इसका प्रॉब्लम है क्या। हमने पीछे सीखा कि अगर आपको लार्ज फ्लक्स हैंडल करना है, लार्ज फ्लक्स, तो उसके लिए तुम्हें लार्ज साइज का कोर चाहिए, लार्ज साइज का कोर चाहिए, ये हमने पीछे सीखा। क्लियर हो गया। लेकिन अब मैं कह रहा हूं कि एयरप्लेन हो गया, एयरप्लेन के साथ ये दिक्कत है कि वहां पे लिमिटेड स्पेस होता है और वेट कैरी करने की कैपेसिटी भी कम होती है। तो क्या सर कोई ऐसा एक तिलिस्मी तरीका है जिसकी तरीके जिस वजह से हम लोग एक ऐसा कोर बना पाएं, एक ऐसा कोर बना पाएं जो लार्ज फ्लक्स को भी हैंडल कर ले और जिसका साइज भी स्मॉल हो, छोटा साइज लार्ज फ्लक्स हैंडल। तो क्या ऐसा कोई तरीका है? तो भैया इस तरीके का नाम है परमिंदर। ये परमिंदर वो नहीं जो पिक्चरों में दिखाते हैं, किसी का नाम नहीं है ये। ये परमिंदर है एक स्पेशल टाइप का आ, कह सकते हैं एक एलॉय, ठीक है, मिक्सचर ऑफ टू मेटल्स, ठीक। तो इसका नाम है परमिंदर। इसका हो सकता है प्रोनाउंसिएशन कोई और हो, आई थिंक इसका परमिंदर ही है, ठीक है। अब ये दिखने में कुछ इस तरीके का होता है ना। ये क्या होता है, ये मिक्सचर होता है किसका, कोबाल्ट और आयरन का। यानी कि कोबाल्ट ले लिया हमने, इसका टी लगा लेना यार, आ, कोबाल्ट टी लगा लो यहाँ पे, कोबाल्ट प्लस आयरन, यानी कि एक मेटल हमने लिया कोबाल्ट और एक लिया आयरन, इन दोनों का एलॉय यानी कि इन दोनों का मिक्सचर जो होता है वो होता है परमिंदर। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो ये परमिंदर का इस्तेमाल, ये परमिंदर जो होता है ये एक स्पेशल तरीके का एलॉय है जो कि एलॉय एलॉय है जो कि कोबाल्ट और आयरन से मिलके बना है। कितना कितना, पचास पचास परसेंट, दोनों को आधा आधा मिला दो, यानी कि तुम क्या करो, कोबाल्ट को गलाओ, आयरन को गलाओ और उनको फिफ्टी फिफ्टी परसेंट यानी कि इक्वल क्वांटिटी में जब हम उनको मिला देंगे तो हमें इस तरीके का मेटल मिल जाएगा परमिंदर। इसकी खास बात क्या होती है, खास बात ये होती है इसका सेचुरेशन लेवल बहुत हाई होता है। बहुत हाई मतलब कितना, 2.4 टी। यानी कि देखो जनरली हम लोग जो सैचुरेशन अभी पीछे हमने देखा कि जो कन्वेंशनल मटेरियल है जैसे कि आयरन हो गया या कोई भी है, उनका जो मैक्सिमम सैचुरेशन लिमिट थी वो टू टेस्ला थी। लेकिन हमने क्या करा, इन दोनों को मिला के कोबाल्ट और आयरन को 50-50 परसेंट परमिंदर बनाया। इस परमिंदर का जो मटेरियल है इसकी जो लिमिट है वो है 2.4 टेस्ला। और ये एक स्पेशल मटेरियल होता है। इस मटेरियल का इस्तेमाल हम लोग जब प्लेन बनाते हैं, यानी कि जहाँ पे हमें ऐसी रिक्वायरमेंट आ जाए कि फ्लक्स हैंडलिंग कैपेसिटी भी चाहिए और छोटे साइज़ में, तो वहाँ पे हम लोग जो कोर बनाएंगे, चाहे वो मशीन हो गई या फिर ट्रांसफार्मर हो गया कोई भी, वहाँ पे हम लोग परमिंदर का इस्तेमाल करेंगे, ना कि नॉर्मली आयरन के फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का। सब फेरोमैग्नेटिक ही हैं, तो परमिंदर भी फेरोमैग्नेटिक है, आयरन भी, तो आयरन की जगह लेकिन हम परमिंदर का इस्तेमाल करेंगे जब भी हम ऐसा कोई ट्रांसफार्मर या मशीन बनाएंगे एयरप्लेन के लिए, जहाँ पे ये ये जो मैंने ब्लू कलर के बॉक्स में लिखा है ना, जब ये रिक्वायरमेंट निकल के आएगी, यानी कि large flux handling capacity with small size, ठीक। तो ये जो होता है, एक बात याद रखना, 2.4 टेस्ला ये जनरली हाईएस्ट है अमंग कमर्शियली अवेलेबल मेटल्स के बीच में, ठीक है। तो कमर्शियली जो मौजूद हमारे पास मेटल है इसमें, ठीक है, तो यहाँ पे यानी कमर्शियली जो मौजूद हमारे पास सिस्टम है वहाँ पे ऐसे मेटल्स में हमारे पास ये हाईएस्ट है 2.4। यानी कि अगर आपसे कहा जाए कन्वेंशनली क्या होता है, तो जनरली जो फ्लक्स डेंसिटी, फ्लक्स सैचुरेशन की जो लिमिट होती है सैचुरेशन की, वो 2 टेस्ला से आसपास होती है। यानी कि अगर कोई मशीन के अंदर फ्लक्स डेंसिटी 2 टेस्ला पहुंच गई तो उसका 100% चांस है वो जल जाएगी। क्लियर हो गया। लेकिन अगर तुमसे कहा जाए स्पेशल, यानी कि मैक्सिमम, आपसे पूछ लिया जाए कि मैक्सिमम कितनी हो सकती है लिमिट, तो मैक्सिमम एक स्पेशल मटेरियल, स्पेशल केस होता है परमिंदर का, जो कि एक अलॉय है, और इस केस में कितनी निकल के आती है 2.4 टेस्ला। तो I hope lecture आपको पसंद आया होगा। इसके अंदर हमने एप्लीकेशन के बारे में बात करी, BH curve का जो सैचुरेशन हमने सीखना शुरू करा था वो यहाँ पे जाके खत्म होता है, और ये हमने देखा कि ये जो सैचुरेशन का जो इफेक्ट था ये सीधा सीधा हमें देखने को मिला DC Machine में और ट्रांसफार्मर के साइज में। यानी कि ये सैचुरेशन BH curve का जो होता है इसी के बेसिस पे हम लोग आ, मशीन का साइज़ चुनते हैं कि सैचुरेशन ना हो, 2 टेस्ला से कम रहे फ्लक्स डेंसिटी, और इसी की वजह से जो आर्मेचर रिएक्शन जो पहले केवल क्रॉस था वो डीमैग्नेटाइजेशन इफेक्ट में भी बदल जाता है in case of practical core. I hope lecture आपको पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक कर सकते हैं, शेयर करें उन लोगों के साथ जिनको ज़रूरत है। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद।